और जल इस्तर अचानक बढ़ जा रहा है इसलिए नहाते समय सुरक्चित नाया और सुरक्चित अपने घर पहुचे लोगों को सुचित किया जाता है कि बरसात की नदी का जल इस्तर बढ़ गया है इसलिए जल इस्तर से दूर रहे और नदी के किनारे से दूर रहे नहाते समय ध्यान रखे पानी का बाहो कभी भी तेज हो सकता है इसलिए समय सयम बरते और नहाने में नदी के अंदर न गुसे आपको दुबारा से बताए जा रहा है बरसात का पानी का बहुत तेज है और जल इस्तर अचानक बढ़ जा रहा है इसलिए नहाते समय सुरक्षित नहाएं और सुरक्षित अपने घर पहुँचे लोगों को सुचित किया जाता है कि बर्षात की नदी का जल इस्तर बढ़ गया है इसलिए जल इस्तर से दूर रहें और नदी के किनारे से दूर रहें नहाते समय ध्यान रखे पानी का बहाव कभी भी तेज हो सकता है इसलिए समय सयम बरते और नहाने में नदी के अंदर न गुसे आपको दुबारा से बताए जा रहा है बरसात का पानी का बहुत तेज है और जल इस्तर अचानक बढ़ जा रहा है इसलिए नहाते समय सुरक्चित नहा है और सुरक्चित अपने घर पहुचे लोगों को सूचित किया जाता है कि बरसात की नदी का जल इस्तर बढ़ गया है इसलिए जल इस्तर से दूर रहे और नदी के किनारे से दूर रहे नहाते समय ध्यान रखे पानी का बहाव कभी भी तेज हो सकता है इसलिए समय सयम बरते और नहाने में जो है नदी के अंदर ना गुसे आपको दुबारा से बताए जा रहा है बरसात का पानी का बहुत तेज है और जल इस्तर अचानक बढ़ जा रहा है इसलिए नहाते समय सुरक्चित नहा है और सुरक्चित अपने घर पहुचे इसलिए नहाते समय सुरक्चित नहा है और सुरक्चित अपने घर पहुचे इसलिए नहाते समय सुरक्चित नहा है और सुरक्चित अपने घर पहुचे लोगों को सुचित किया जाता है कि बर्षात की नदी का जल इस्तर बढ़ गया है इसलिए जल इस्तर से दूर रहे और नदी के किनारे से दूर रहे है नहाते समय ध्यान रखे पानी का बहाव कभी भी तेज हो सकता है इसलिए समय सयम बरते और नहाने में जो है नदी के अंदर ना घुसे आपको दुबारा से बताए जा रहा है बर्षात का पानी का बहाव बहाव तेज है और जल इसतर अचानक बढ़ जा रहा है इसलिए नहाते समय सुरक्चित ना आए और सुरक्चित अपने घर पहुचे